सौ करोड में से एक बनता है कपताम प्रेशर नहीं जहिल सकते तो लगाओ केले और अंडे की तुकान क्यों आया 1983 वर्ट कप विजेता कपिल देव को यंग्स्टर्स पर गुस्सा सौ करोड से भी अधिकी आबादी वाले देश में सिर्फ कुछ ही ऐसे खिलाडी होते हैं जिने भारत का प्रतिनिधित्व करने का मौका मिलता है लेकिन अगर उन भागिशाली खिलाडियों को ये मौका एक दबाव लगने लग जाए और वो इस मौके पर गर्व महसूस करने की जगहां प्रेशर महसूस करने लग जाए तब आप क्या कहेंगे खेर आप कुछ भी कहें लेकिन ऐसे खिलाडियों पर 1983 में भारत को पहला वर्ड कप दिलवाने वाले पूर्व भारती दिगज कपिल देव ने अपना बयान जरूर दे दिया है और ऐसे खिलाडियों पर महान कपिल देव जम कर बरसे और आग बबूला हुए कपिल देव ने ऐसे खिलाडियों को अंडा और केला बेचने की सला दे डाली क्यों दी कपिल देव ने अंडा बेशने की सला जानने के लिए देखते रहें क्रिक इंफॉर्मर नमस्कार मैं हूँ आपके साथ देवे श्रवास्तव कर रहे खिलाडियों पर तंज कस्ते हुए कहा एक खिलाडी को खेलना बंद कर देना चाहिए अगर वो अपने देश का प्रतिनिधित्व करने का दबाव नहीं उठा सकता कपिल देव ने आश्चर रिव्यक्त करते हुए कहा सौ करोर से अधिकी आबादी से एक खिलाडी को देश का प्रतिनिधित्व करने का मौका मिलता है उसे इस पर गर्व महसूस होना चाहिए भारत के पूर्व दिगज ओल राउंडर कपिल देव इस दोरान यूवा खिलाडियों पर भी जम कर वरसे यहां तक कि उन्होंने खिलाडियों को देश चे प्रतिनिधित्व करने का दबाव ना सहपाने की स्थिती में खेले का स्टॉल खोलने या अंडे की दुकान लगाने तक ही सलाह दे डाने उन्होंने कहा मैं बार बार सुन रहा हूं कि हम IPL खेल रहे हैं बहुत दबाव है यह शब्द इतना सामान ने है ठीक है उनके लिए मैं कहना चाहूंगा मत खेलो आपको कौन कह रहा है आप उस ल लोग खेल रहे हैं और फिर भी आप कहते हैं कि आप पर तबाव है ऐसा कहने के बजाए आप यह कहें कि यह गर्व की बात है क्योंकि आपको लोगों का इतना प्यार मिल रहा है उस पर गर्व होना चाहिए क्या आप भी कपिल देव के इस बयान से सहमत है क्या आपको भी लगता है कि ऐसे खिलाणियों को अंडे और केले बेचने चाहिए तो अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं अगर यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले